नमस्कार, समाचार एकांश के खास कार्यक्रम चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूँ अमित कनौजिया। प्रयागराज में लगने वाले कुंभ में अभी कुछ महीने बाकी हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की धरती पर आज से एक और कुंभ मेला शुरू हो गया। इस मेले का नाम है कृषि कुंभ 2018। प्रदेश के हजारों किसान कृषि कुंभ का लाभ उठाने के लिए इसमें शिरकत कर रहे हैं। किसानों के अलावा दुनिया भर के कृषि वैज्ञानिक और उद्यमी इसका हिस्सा बनने के लिए लखनऊ में हैं। प्रदेश में पहली बार आयोजित हो रहे कृषि कुंभ का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया। इस अवसर इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि 2022 में जब देश की आज़ादी के 75 साल पूरे होंगे, तब तक किसानों की आय दोगुनी हो, इसके लिए सरकार संकल्पबद्ध है। किसानों के लिए बीज से लेकर बाजार तक की एक मजबूत व्यवस्था देश में तैयार की जा रही है। कृषि कुंभ 2018 से किसानों को क्या लाभ मिलेगा, केंद्र और प्रदेश सरकार की नीतियां कैसे किसानों की आय को दोगुनी करेंगे, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एक खास पैनल मौजूद है, जिसमें सबसे पहले मैं बात करूंगा चंद्रभूषण पांडे जी, भाजपा प्रवक्ता, और इसके अलावा प्रेम शंकर मिश्र, वरिष्ठ पत्रकार, और इसके अलावा एक और मेहमान हमारे साथ अब से कुछ ही देर में जुड़ेंगे, स्वराज सिंह, जो कि निदेशक हैं कृषि विभाग उत्तर प्रदेश में। तो सबसे पहला सवाल मैं करूंगा चंद्रभूषण पांडे जी से।
जी जी।
चंद्रभूषण पांडे जी, सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि इस कृषि कुंभ मेला जो कि पहली बार प्रदेश में आयोजित किया जा रहा है, उससे हमारे जो किसान भाई हैं उनको क्या मिलेगा?
देखिए, उत्तर प्रदेश की सरकार जैसे ही सत्ता संभाली तो आपको याद होगा जो पहला मैंने मंत्रिमंडल बैठक में फैसला लिया वो किसानों को छत्तीस हजार करोड़ का ऋण माफी का फैसला था। और फिर उसके बाद एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह से दर्जनों फैसले किसानों के हित में लिए गए। और उसका नतीजा ये हुआ कि आज उत्तर प्रदेश में सही संदर्भों में एक किसान मित्र सरकार स्थापित होती हुई दिखती है। उसी की कड़ी में एक बड़ा फैसला है जिसमें आज पच्चीस हजार से अधिक किसान, विभिन्न तरीके के लोग हैं, यहाँ वैज्ञानिक भी हैं, उद्यमी भी हैं, यहाँ पर सरकारी महकमों के ऑफिसर भी हैं, भारत सरकार भी है, उत्तर प्रदेश की सरकार भी है, और एग्रीकल्चर के जितने एस्पेक्ट्स हैं, कृषि भी है, उद्यान भी है, गन्ना है, सेरिकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, एपीकल्चर है, पशुपालन है। तो आप ये समझिए कि जैसा कि कुंभ शब्द ही कहता है, कुंभ का मतलब है कि एक विचारों के विमर्श के लिए अनुभवों को साझा करने का एक अवसर प्रदान करना, और जिसमें जमावड़ा हो, भीड़ भाड़ हो, तो एक बड़ा अवसर है जिसमें कि पूरी सरकार है। और इस सरकार के साथ साथ हरियाणा सरकार और झारखंड सरकार भी इस प्रोग्राम को हमारे साथ साझा कर रही है। तो ये बड़ा अवसर है, इसमें हम कहीं ना कहीं से आज जो भारत सरकार, उत्तर प्रदेश की सरकार की तमाम योजनाएं हैं वो हम तो किसानों को बताएंगे बताएंगे। बड़ी चीज़ ये है कि खेती में जो बड़ी चुनौती थी कि जो खेती में पैदा होता है तो उसका वैल्यू एडिशन का जो पार्ट है, कैसे उसकी क्वालिटी को बेहतर किया जा सके, कैसे बाजार में अपनी हिस्सेदारी को बढ़िया किया जा सके, तो उसमें फूड प्रोसेसिंग का पार्ट है। पशुओं के चारे को लेकर के भी उसमें ढेर सारे अभिनव प्रयोग दिखेंगे और सारे जो कार्यक्रम चल रहे हैं लाइव है सब, मतलब एकदम उसको जीवंत रूप में दिखाया जाएगा। तो आज का एक भव्य अवसर है, इसमें मैं तीन चीजें रखना चाहूंगा। ये पूरा प्रोग्राम जो है ये करीब चौदह सत्रों में संपन्न होगा। तकनीकी सत्र होंगे, विमर्श होगा, चर्चा होगा, सवाल जवाब होंगे और आज तीन सत्र संपन्न हुए हैं, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीन दिनों का कार्यक्रम है। आज देश के प्रधानमंत्री जो किसानों के, शायद मैं कह सकता हूं कि आजादी के बाद चौधरी चरण सिंह के बाद अगर कोई सबसे ज्यादा किसानों की पीड़ा और चिंता को समझने वाला, क्योंकि किसानों की आमदनी दुगुनी हो, ये संकल्पना ही अभी सरकारों के लिए दूर की कौड़ी हुआ करती थी। दुगुनी करने की बात सोचा और दुगुनी करने के लिए जिस तरह से एक दो तीन चार करके फैसले करते जा रहे हैं, उसमें आप ये देखिए कि एम एस स्वामीनाथन की रिपोर्ट 2008-9 से धूल फाक रही थी। आज हमने 21 से अधिक फसलों का, रबी और खरीफ की फसलों का डेढ़ गुने से अधिक लागत मूल्य से डेढ़ गुने से अधिक दाम देने का फैसला किया। इतना ही नहीं, उसका परिणाम भी आने लगा। मध्य प्रदेश की सरकार उसके पूर्व ही से ही भावांतर योजना लाई हुई थी। भावांतर योजना में था कि बाजार में जो चीजें जिस रूप में जिस मूल्य पे बिक रही है और सरकार ने जो मूल्य तय किया, अगर बाजार में मूल्य ज्यादा है उसका जो गैप है वो भी सरकार देती है। आपको केवल एक बाजार की पर्ची लेके जाना है, सरकार के पास दे देना वो पैसा। और इस तरह से आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में मैं देख रहा था कि जब अखिलेश यादव की सरकार हुआ करती थी, सात आठ लाख टन गेहूं खरीदना इनके लिए मुश्किल होता था। लेकिन ये सरकार आते ही क्या जादू है सरकार में, मैं तो मानता हूँ जादू है। और जादू क्या है? किसानों से प्रेम का जादू है, पारदर्शी सरकार का जादू है, गांव से जो अपना अटैचमेंट है उसका जादू। पचास लाख टन गेहूं खरीदने का रिकॉर्ड बना दिया और धान में भी कमोबेश इसी तरह का रिकॉर्ड हम बनाने में सफल रहे। तो मैं मानता हूं कि आज चाहे फसलों का सही सम्मानजनक मूल्य पर खरीदारी की बात हो, प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के माध्यम से एक एक बूंद पानी का सदुपयोग करने की दृष्टि से ड्रिप और स्प्रिंकलर इरिगेशन से लेकर के सत्तर की दशक में शुरू हुई सिंचाई परियोजनाओं को भी जमीन पर उतारने की बात हो, किसानों के लिए चलाई जा रही तमाम लोक कल्याणकारी योजनाओं में को डीबीटीएल के माध्यम से सीधे एक एक रुपया उनके खाते में डालने के। इसी उत्तर प्रदेश में जब एक रुपया चलता था तो उसमें बीच में पैसा लीकेज हो जाता था, दस से पंद्रह पैसे किसानों के हाथ में आते थे। आज सौ के सौ पैसे, मतलब एक चीज मैं बात रख के खत्म करूंगा कि आज इस देश में लगभग पांच लाख करोड़ रुपए हमने डीबीटीएल के माध्यम से देश के तमाम नागरिकों को अंतरित किया है। और इस पांच लाख करोड़ रुपए को अगर आप राजीव गांधी के संदर्भों में विश्लेषित करिए तो अगर राजीव गांधी या उनके जैसे लोगों की सरकार होती तो केवल पचहत्तर हजार करोड़ रुपए पहुंचता और चार लाख पच्चीस हजार करोड़ रुपए बीच में लीक कर जाता। लेकिन आज तस्वीर बदली है।
चंद्रभूषण पांडे जी, हमारे साथ प्रेम जी भी हैं। प्रेम जी से मैं जानना चाहूंगा कि जैसे कि आपको पता है केंद्र सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री मोदी की जब से सरकार है उन्होंने कई स्कीम चलाई हैं, डबलिंग फार्मर्स इनकम को लेकर लगातार उस बात को कहते रहे हैं कि डबलिंग फार्मर इनकम सिर्फ प्रोडक्शन जो खेत में होता है उससे ही नहीं, बाकी कई और चीजें, चाहे वो ब्लू रेवोल्यूशन हो, चाहे वो डेयरी की बात करें।
जी।
आप कैसे देखते हैं कि कैसे किसानों की आय दोगुनी होगी, उस पर आपकी मैं राय जानना चाहता हूं।
देखिए, जब हम किसानों की आय दोगुनी करने की बात करते हैं तो वास्तव में किसान जो शब्द है या उसकी जो परिधि है वो बहुत व्यापक है। मुझे लगता है कि देश की दो तिहाई आबादी किसी न किसी तौर पे किसानों से ही जुड़े हुए हैं। भले वो अलग अलग पेशे अलग अलग कार्य क्षेत्र में हो, लेकिन मूलतः कहीं ना कहीं वो किसानों से उनकी कड़ी जुड़ती है। इसलिए ऐसे में जो कृषि का विकास है या किसानों की आय दोगुनी करने की अगर प्रक्रिया में अगर हम सफल होते हैं तो वास्तव में हम विकास की एक के एक नए पायदान को छुएंगे। लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण बात है जिसकी चर्चा आपने की भी, कि जब भी हम किसानों की आय दोगुनी करने की बात करते हैं तो ये केवल परंपरागत कृषि से नहीं हो सकता, क्योंकि ना आपके पास इतनी बड़ी जोत है और न ही पर, और दूसरा जो परंपरागत खाद्यान्न है, अधिकांश उपयोग उनका आपके जो जीवन रक्षण के लिए आवश्यक भोजन है उसमें चला जाता है। दूसरे छोटे जोत होने के कारण उनकी पैदावार इतनी लाभकारी नहीं होती है। इसलिए कृषि का जो विविधीकरण है वह सबसे महत्वपूर्ण है और जो सरकार की कवायद है लगभग उसी दिशा में है। आज जिस कृषि कुंभ की चर्चा हो रही है, वास्तव में अगर आप देखिए जो कृषि कुंभ का आयोजन भी किया गया है, इसमें पूरे प्रदेश के और कुछ पड़ोसी राज्यों के करीब एक लाख किसानों को इसमें शामिल करके प्रशिक्षण देने का लक्ष्य रखा गया है सरकार की ओर से।
और कई देशों के लोग भी आए हैं, चाहे वो जापान हो, इसराइल।
हाँ, मैं उसी पे आ रहा हूं। और इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जापान और इजराइल ये दोनों कंट्री पार्टनर हैं। जापान और इजराइल इस मायने में महत्वपूर्ण हैं क्योंकि दुनिया के सबसे कठिन कठिनतम कृषि परिस्थितियों वाली ये देश है।
जी जी।
बावजूद इसके ये खाद्यान्न में पूर्णतः आत्मनिर्भर है। मसलन पूरे इजराइल में मीठे पानी की एकमात्र झील है और हम इस मामले में बहुत भाग्यशाली भारत में है कि अकेले आपके उत्तर प्रदेश में कम से कम पचासों नदियां ऐसी हैं जो मीठे पानी की हैं। तो आप अगर दोनों की स्थितियों की तुलना में करें, लेकिन वो अपने पीने का पूरा पानी समुद्र के खारे पानी से परिवर्तित करके इजराइल पैदा करता है। आज हम जिन पद्धतियों पे बात कर रहे हैं, आज हम ड्रिप इरिगेशन की बात कर रहे हैं, आज हम मृदा प्रबंधन की बात कर रहे हैं, आज हम बहुफसली की बात कर रहे हैं, आज हम टिश्यू कल्चर से खेती की बात कर रहे हैं, इन सब तकनीकों पे इजराइल बहुत पहले काम कर चुका है। इसी तरह अगर आप जापान की बात करिए तो जापान की कुल जमीन का केवल सोलह फीसदी हिस्सा समतल है, उसी में उन्हें रहना भी है और उसी में उन्हें अपने भोजन के लिए खाद्यान्न उत्पादन भी करना है। लेकिन आज वो खेती की तकनीक में इतने आगे हो चुके हैं कि आज वो कंप्यूटर विध से खेती करते हुए और उसको उसका संरक्षण कर रहे हैं। तो इसलिए इन दोनों देशों का साथ होना, क्योंकि भारत इस मामले में बहुत भाग्यशाली है कि ये ठीक है हमारी जनसंख्या ज़्यादा है, हमारे प्रति हेक्टेयर जोत कम है, हमारे ऊपर आबादी का दबाव अधिक है, लेकिन हमारे पास भौगोलिक परिस्थितियां हैं। हमारे पास एक सीजन, एक फसली, बहुफसली और दो फसली, तीन फसली खेती करने की संभावनाएं हैं। हमारे पास हर तरह की, चाहे उत्पादन के लिए, चाहे वो चाहे वो पशुपालन हो, चाहे फल हो या खाद्यान्न हो, हर तरह की परिस्थितियाँ, भौगोलिक परिस्थितियाँ हमारे पास हैं, हमें ये वरदान मिला हुआ है। तो ऐसे में अगर उसका तकनीक और प्रबंधन का साथ मिल जाए तो निश्चित तौर पे हम एक नई प्रगति की ओर बढ़ सकते हैं। और ये कवायदें उसी दिशा में हैं। हालाँकि सबसे महत्वपूर्ण अभी भी जो विषय है वो है क्रियान्वयन का, कि वास्तव में चीज़ें ज़मीन पर कितने उतरती हैं। क्योंकि जिन किसानों को आपको प्रशिक्षित करना है, उनके साथ तकनीक का संकट है, उनके साथ जागरूकता का संकट है, उनके पास योजनाओं और सुविधाओं के पहुँच का विषय है, तो जिन पे आगे काम किए जाने की ज़रूरत है।
मेरा सवाल इसी पे है चंद्रभूषण पांडे जी से।
जी जी।
प्रधानमंत्री ने कुछ दिनों पहले वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए मुंबई में जो चौथी औद्योगिक क्रांति की बात कही थी और बड़े ज़ोर शोर से भारत की उन्होंने बताया था किस तरीके से भारत तैयार है। उन्होंने उसी में एक बात की थी किसानों की कृषि क्षेत्र की, जिसमें बात की गई कि मशीनीकरण की जिस तरीके से फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को welcome करने के लिए भारत तैयार है। तो आपको कैसे लगता है कि जो मशीनीकरण भारत में अडेप्ट करेंगे, हालाँकि लगातार प्रधानमंत्री करते हैं और उन्होंने इस दिशा में बहुत प्रयास भी किए हैं, कैसे कारगर होगी मशीनीकरण भारतीय कृषि में?
देखिए, आप ये देखेंगे कि ऑटोमेशन को लेकर के तो साठ के दशक से ही हम काम कर रहे हैं, लेकिन ये जो चौथी औद्योगिक क्रांति हो रही है इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का, कंप्यूटर का बड़ा इस्तेमाल होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होगा, यस, एआई का बड़ा इस्तेमाल होगा, रोबोटिक्स का इस्तेमाल होगा।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की, की प्रधानमंत्री।
तो आप ये देखेंगे कि ये जो तकनीकी है, इस तकनीकी में आज हमारे युवा बड़े पारंगत हैं। कक्षा आठवीं नौवीं में पढ़ने वाले बच्चों से अगर बात करिए तो आज यूएस जाके रोबोटिक्स पढ़ना चाहते हैं। मैंने ऐसा बच्चों से बात करते देखा। तो भारत में एक एचआर का तो खड़ा हो गया है। वही जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स है ना, हमारी बहुत बड़ी धरोहर है। मैं मानता हूं कि आज जो डिजिटल इंडिया का पूरा मूवमेंट है, जब प्रधानमंत्री जी डिजिटल इंडिया की बात करते थे तो लोगों को शायद वो गहराई नहीं समझ में आती थी आज चार साल पहले। आज भारत के छह लाख गांवों से अधिक गांवों में, आधे से अधिक गांव, तीन लाख से अधिक गांवों में ऑप्टिकल फाइबर लाइन, फाइबर लाइन बिछ चुकी है और बहुत तेजी से परियोजना चल रही है। भारत नेट एक पूरा कॉर्पोरेशन केवल ऑप्टिकल फाइबर लाइन बिछा रहा है। गांव-गांव में तेज गति का इंटरनेट पहुंचेगा और रोबोटिक्स से लेकर के आप जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है इसका इस्तेमाल खेती में कैसे होगा, दो बातें मैं रखना चाहूंगा। इरिगेशन शेड्यूलिंग को लेकर के एग्रोनॉमी एक विषय है जिसमें फसलों के प्रबंधन का हम पढ़ते हैं, उसमें सिंचाई का एक पार्ट है। पानी दुर्लभ संसाधन है, पानी को पैदा करने भी डीजल इंजन चलाते हैं, बिजली चलाते हैं, खर्चे आते हैं, श्रम लगता है। तो अगर हमें जो जिस तरह से ड्रिप सिस्टम की ओर हम बढ़ रहे हैं, स्प्रिंकलर सिस्टम की ओर बढ़ रहे हैं, तो आर्टिफिशियल इरिगेशन शेड्यूलिंग करके जहां हम फसलों की उत्पादकता बढ़ा सकेंगे, पानी पर लागत को घटा सकेंगे, श्रम की लागत घटा सकेंगे, ऐसे फसलों के पकने की जो पहचान करने की बात है, उनकी प्रोसेसिंग का पार्ट है। क्योंकि एक श्रम साध्य कार्य है खेती, और श्रम साध्य होने के कारण ही खेती में जो प्रॉफिट का अंश है, जाते जाते जब फसल आपके हाथ में आती है तो बहुत कम बचता है आपके पास।
तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बड़ा भविष्य, उज्जवल भविष्य लेके आ रहा है कि वैल्यू एडिशन की जब हम बात करते हैं, चाहे वो पैकेजिंग है, प्रोसेसिंग है, मार्केटिंग है, जिसे प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं बीज से बाजार तक।
बीस से बाजार तक, बिल्कुल।
तो देखिए बाजार जो है वहां आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बड़ा इस्तेमाल होगा। बाजार के पहले जो बाजार के रास्ते हैं, इसमें मैं एक चीज जोड़ना चाहूंगा। चौथी औद्योगिक क्रांति में लॉजिस्टिक्स जो है आपका, जो ट्रांसपोर्ट का पार्ट है और जो कम्युनिकेशन का पार्ट है, ये बहुत सस्ता होने वाला है, मतलब अप्रत्याशित रूप से सस्ता होने वाला है। और स्वाभाविक रूप से जब परिवहन सस्ता होगा तो चीजों की लागत घटेगी, कम मूल्य पर आप उपभोक्ताओं तक सामान को पहुंचा पाएंगे और निर्यात की भी संभावनाएं उस हिसाब से बढ़ेंगी।
और उसमें भी उत्तर प्रदेश ने काफी अच्छी खासी प्रगति की है।
हाँ, रिकॉर्ड बनाया है, रिकॉर्ड बनाया हमने।
आज प्रधानमंत्री ने इस बात का जिक्र भी किया।
तो इसलिए हम मिट्टी के स्वास्थ्य की भी बात कर रहे हैं, हम फसलों के भी स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, पशुधन के स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, पशुधन के बीमा की बात कर रहे हैं, फसल बीमा की बात कर रहे हैं, सूक्ष्म सिंचाई प्रणालियों की बात कर रहे हैं, वैल्यू एडिशन की दृष्टि से प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, कृषि विविधीकरण में जाए मत्स्य फिशरीज की बात, अभी फिशरीज के लिए एक बड़ा साढ़े सात हजार करोड़ रुपए का अभी फंड तीन दिन पहले कैबिनेट की बैठक भारत सरकार ने निपटाया है, साढ़े सात हजार करोड़ का एक्वा कल्चर पर हमने एक फंड जनरेट किया है। ऐसे किसानों को जो क्रेडिट के चैलेंजेस थे, साहूकारों के हाथ में फंसता किसान कैसे मर रहा था, तो हमने छत्तीस हजार करोड़ रुपए का ऋण माफी तो यूपी में किया ही किया, लेकिन आपको ग्यारह लाख करोड़ से अधिक रुपए क्रेडिट के पिछले वित्त वर्ष में बजट में उपलब्ध करा कि किसान जैसे ही बैंक जाएगा, एक बटन पे, एक क्लिक पे, जहां बीस परसेंट तीस परसेंट कभी कमीशन चला करते थे बैंकों में, वो भी दौर देखा इस देश में, लेकिन आज एक, एक बटन दबाते ही किसान के खाते में पैसा जाता है और एक निश्चित अवधि के लिए वो ब्याज रहित पैसा होता है। मैं मानता हूं कि भारत की तस्वीर बदलने का जो रास्ता है वो गांवों से गुजरता है, किसानों के दिल से गुजरता है। आज प्रधानमंत्री जी ने एक बात बहुत अच्छी कही इस कुंभ के दौरान, उन्होंने कहा देखिए हम किसानों की तस्वीर बदलने नहीं आए हैं, किसान तो हमारी तस्वीर बदलने आए हैं। किसान वास्तव में भारत की तस्वीर बदल रहा है। एक चीज आप जान लीजिए कि अगर जब किसानों की आमदनी दोगुनी होगी तो भारत की भी आमदनी दोगुनी होगी, और भारत को अगर विश्व शक्ति बनना है तो किसानों को हमको सशक्त करना ही होगा।
तो जैसा कि आपने प्रेम जी सुना चंद्रभूषण पांडे जी को प्रधानमंत्री कोट करते हुए, बातें बहुत सारी होती हैं, कई सारे स्कीम चलती हैं, चाहे वो केंद्र सरकार हो प्रदेश सरकार हो, लगातार किसानों के लिए नई नई स्कीम्स लाते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं, लेकिन फिर भी कई चीजें रह जाती हैं। चाहे मैं यहाँ पे एक मुद्दा उठाऊंगा कि क्या ये जमीनी स्तर तक पहुंचने में बतौर पत्रकार आप कृषि पे गहरी रुचि रखते हैं, आखिर दिक्कतें क्यों आती हैं? और दूसरा एक चीज, मैं हम किसानों की बात करते हैं, लेकिन जो किसानों के खेत में जो कृषक मजदूर हैं उनकी उन, उनके लिए क्या क्या हम सरकार कर, कर सकती है या क्या किया है, उस पर क्या कहेंगे?
जी। देखिए, दो बहुत महत्वपूर्ण विषय आए हैं पूरी चर्चा के दौरान। जब भी आप <clears throat> भारत में कृषि के कंप्यूटरीकरण या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो आपको कृषि के मशीनीकरण के साथ साथ मानवीकरण का समन्वय स्थापित करना होगा। भारत में जो परिवार की यूनिट है वो पांच व्यक्तियों के एक परिवार की यूनिट है। ऐसे में बहुत बड़ा जो कृषि पे बोझ है वो जनसंख्या का बड़ा बोझ है। दूसरा एक जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है कि आपके पास उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो छियासी फीसदी किसान लघु और सीमांत किसान है।
जिनकी जोतों का आकार लगभग दो हेक्टेयर। तो ऐसे में अकेले परंपरागत कृषि से उनका जीवन नहीं चल सकता और इसलिए कृषि के विविधीकरण पर आपको काम करना पड़ेगा। देखिए, जहाँ तक योजनाओं की बात है कि ये देखिए प्रयास बहुत चल रहे हैं। अभी चंद्रभूषण जी ज़िक्र कर रहे थे कि हमारे युवा रोबोटिक्स की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारे युवा रोबोटिक्स की ओर तो बढ़ रहे हैं, लेकिन उस तकनीक को कृषि में उपयोग में लाया जाए इसको लेकर उनकी उदासीनता है। आज किसान राजनीतिक एजेंडे में आया, ये एक अच्छी बात है, इसका फायदा हमें मिलेगा। लेकिन आज भी जो युवा है या जो पढ़ा लिखा तबका है वो कृषि की ओर उतनी आशा भरी उम्मीद या उम्मीदों के साथ लौट नहीं रहा है, क्योंकि उसे उसको उसका कोई सीधा सीधा फायदा नहीं मिला।
नहीं, वही मैंने आपसे प्रश्न किया ना कि जो उसमें कृषक मजदूर हैं।
हम्म हाँ, मैं बता रहा हूं। अब जैसे जो एक बहुत महत्वपूर्ण विषय आपने उठाया, जैसे उत्तर प्रदेश में करीब दो करोड़ भूमिहीन कृषक हैं, लेकिन ये भी सही है कि बहुत बड़े जोतों पर काम भी उन, उनका ही हो रहा है। अभी प्रदेश सरकार ने उनको पट्टा और किए जाने की बात की है, लेकिन भूमिहीन कृषकों के पास भी एक जो बड़ा उपलब्ध ऑप्शन है, विकल्प है जिस पे काम हो रहा है, वो ये है कि जो कृषि के अन्य साधन है। देखिए, केवल परंपरा, जो मैं बार बार कह रहा हूं कि केवल परंपरागत कृषि से आय बढ़नी नहीं है, तो इसलिए कृषि के विविधीकरण, जिसमें आपका डेयरी है, जिसमें आपका फिशरी है, जिसमें आपका कृषि आधारित कुटीर उद्योग है, जिन पर जिन पर काम करना होगा।
हाँ, प्रधानमंत्री भी इस बात पे लगातार जोर दे रहे कि अगर डबलिंग फार्मर करनी तो एडिशनल जो रास्ते हैं इनकम की खोजने पड़ेंगे।
नहीं उस नहीं उस पर काम हो भी रहा है।
तो हाँ, कम हो भी रहा है।
आप एक एक आप ये भी देखिए ना कि जैसे जो इस समय सरकारों का ज्यादा ज्यादा से ज्यादा जोर है वो डेयरी पे है, पशुपालन पे है, मत्स्य पे है, वानिकी पे है, इन पर है। और इससे जो सबसे बड़ा फायदा, और दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि बाजार का गांव तक पहुंचना। जब हम कहते हैं कि एमएसपी बढ़ गई, आज भी वास्तव में कुल उत्पादित होने वाले फसलों का सात से आठ आठ फीसदी ही एमएसपी पर खरीदा जाता है। बहुत बड़ी फसलें अभी भी सरकारी खरीद से अनछुई हैं। उसके पीछे कारण भी है, आप खरीद कर करेंगे क्या? अभी भी जो सरकारों की खरीद का जो फसलें खरीदते हैं वास्तव में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत बांटने के लिए खरीदते हैं। धीरे धीरे पीडीएस सिस्टम को भी पूर्णतः सब्सिडाइज किया जा रहा है, उसके बाद इन फसलों का क्या किया जाएगा। दूसरा बड़ा संकट भंडारण का है। आपके पास जब भी उत्पादन अधिक हो जाता है, दुनिया के बहुत से देश उत्पादन की खुशी मनाते हैं, हमारे देश में जब उत्पादन अधिक होता है तो किसान रोता है। तो इसलिए जो उसकी समकक्ष तकनीकें हैं, जब हम फूड प्रोसेसिंग की बात करते हैं, ये एक अच्छी बात है कि आप ये देखिए कि जो विकास की गति है, क्योंकि जो बड़े शहर हैं वो विकसित हो चुके हैं, अब वो श्रेणी दो और तीन के जो छोटे शहरों की ओर बढ़ रहे हैं, तो उसके साथ सुविधाएं और संसाधन भी छोटे शहरों की ओर बढ़ रहे हैं। अगर हम बाजार स्थानीय स्तर पर उपलब्ध कराएं कृषि फसलों के लिए या वानिकी के लिए या पशुपालन के लिए, और दूसरा आपकी वैश्विक प्रतिस्पर्धा के दौर में आपने अंतर्राष्ट्रीय बाजार भी खोले हैं, उनके साथ आपकी गुणवत्ता की लड़ाई है, उनके साथ आपके तकनीक की लड़ाई है। तो ऐसे में ये एक बहुत लंबी चैन और बहुत लंबी प्रक्रिया है। इसके लिए अब जैसे ये कृषि कुंभ है, ये एक अच्छी कवायद है, लेकिन इस तकनीक को हम किस भाषा में समझा रहे हैं?
आम किसान की समझ में वो उतनी आसानी से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जैसे ठीक है, यहाँ लाइव डेमो किया गया, उसके कुछ फायदे मिलेंगे, लेकिन निचले स्तर पर, तहसीलों में, ब्लॉकों में, गांवों के स्तर पर जब तक आप इसको लेकर जागरूकता नहीं फैलाएंगे। दूसरा यह है कि अधिकारी को किसान की तरह सहयोग करना पड़ेगा।
मैं चंद्रभूषण पांडे, पांडे से जानना चाहूँगा, ये एक बतौर व्यूअर कह लीजिए या एक बतौर आम नागरिक के तौर पे सवाल है।
जी जी।
अक्सर देखा जाता है, जैसे इन्होंने बात किया प्रेम जी ने भी, कि भूमिहीन किसान, उनके पास उतना संपन्न साधन नहीं सन, नहीं होते, तो जब मशीनीकरण की बात कर रहे हैं वो कैसे लाएंगे, उन, उन तक कैसे पहुंचाएंगे?
देखिए
और दूसरा, कृषि कुंभ तो एक बहुत अच्छी मुहिम कह सकते हैं, बहुत अच्छा प्रयास सरकार का, उसके बाद क्या?
देखिए चैलेंजेस जैसा कि प्रेम शंकर जी ने भी अपनी चर्चा में बात की कि देखिए हमारे पास किसानों की जो श्रेणियां हैं तो एक एक तो आपके सीमांत किसान है जो एक हेक्टेयर के नीचे है, दूसरा आपका लघु किसान है जो एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर तक है, और तीसरी श्रेणी आपकी जो है दो हेक्टेयर के ऊपर की है। तो देखिए करीब बारह चौदह परसेंट दो हेक्टेयर के ऊपर वाले किसान हैं। तो एक तो जो बड़े किसान हैं उनके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, मैकेनाइजेशन, ये सब चीजें ज्यादा यूजफुल होंगी प्रोडक्शन की प्रक्रिया में।
क्योंकि साधारण किसान तो ट्रैक्टर और पानी और उसके लिए ही परेशान रहता है।
हाँ हाँ हाँ। और जो मार्जिनल फार्मर्स हमारे होंगे उनके लिए वैल्यू एडिशन में ये रोबोटिक्स इस्तेमाल आएगा।
हाँ,
तो मैं मानता हूं कि इस्तेमाल सभी के लिए होगा, लेकिन ये सबके अलग अलग डायमेंशंस होंगे, आयाम होगा, नंबर एक। दूसरी चीज देखिए, ये ये चैलेंज हमेशा आपके पास रहेगा दुनिया में कि मानव संसाधन और मशीनों के बीच में समन्वय कहाँ बैठेगा। क्योंकि आपको याद होगा कि नब्बे के दशक में हम लोग पढ़ाई करते थे उस समय तो बड़ी चर्चा होती थी, कंप्यूटर आ रहा है, कंप्यूटर आ रहा है, बेरोजगारी आएगी, लेकिन वही कंप्यूटर जितना रोजगार दिया लोगों को, आज सब लोग देखिए हर बच्चा कंप्यूटर से ही बहुत अलग अलग तरीके से, मोबाइल ने कितना रोजगार दिया आज, मैं मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग है, उसकी रिपेयर है। मैं मानता हूँ जो तकनीकी आती है तो तकनीकी तमाम रास्ते खोलती है, और रोजगार का जो परिदृश्य होता है, जो इकोनॉमी है ना, वो एक एक चक्र होता है। जैसे ये गिलास है तो गिलास को बनाया गया तो बनाने में भी रोजगार मिला। अब तो मतलब ऐसा है कि अमूमन तो होता क्या कि कोई भी चीज़ का जब प्रोडक्शन होगा तो उसके आगे पीछे डायरेक्ट इनडायरेक्ट तमाम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होते हैं। मैं मानता हूं कि आगे आने वाली तस्वीर जो होगी भारत की, बहुत ही भव्य तस्वीर है कि खेती की, और इसमें श्रम के साथ साथ मशीनों का जब समन्वय होगा।
बहुत संक्षेप में तीन फायदे बहुत तीस सेकंड के अंदर जल्दी से बता दीजिए कृषि कुंभ से जो होने वाला है।
हम्म। कृषि कुंभ से पहला तो यह है कि जो तकनीकी और योजनाएं भारत सरकार और राज्य सरकार की है वो किसानों तक बहुत कम समय में हम लोग पहुंचाने में सफल हो रहे हैं।
हाँ,
दूसरी चीज है किसानों की जो पीड़ा है वो भी हम यहाँ सुनेंगे तो आगे चल के अपनी नीतियों को हम बदलने की कोशिश करेंगे। और तीसरा जो है वैज्ञानिकों और किसानों के बीच में जो एक सहज संबंध बन रहा है ये आगे चल के हमारे लिए कामदायक होगा।
तो आज चर्चा में बस इतना ही। मैं अपने दोनों ही मेहमान प्रेम शंकर मिश्र और चंद्रभूषण पांडे जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं।
नमस्कार।
तो चर्चा में आज एक टॉपिक था कृषि कुंभ 2018, जिसमें कई अच्छी अच्छी बातें हमारे मेहमानों ने रखी। तो चर्चा में बस इतना ही, धन्यवाद।